हमारे यूटूब चनल डाक्टर त्यागी हेल्थ टिप्स में हार्दिक स्वागत है। हमारे चनल को सस्क्राइब करें और लाइक करें। थैंक यू। लगाना चाहते थे कि इन रोगाड़ों के करन खाद निजनित रोगों से वे किसी पदार्थ में कितने दिनों तक जीवित रह सकते हैं। बलकि वे वहां कई महीने बिता सकते हैं। शोद के दवरान शोद करताओं ने पांच विबिन परकार के सैलमोनेला रोगाड़ों का अध्यन किया। लैरी के अनुसार कम नमी वाले घाद परदार्थ में इन रोगाड़ों को अलग किया गया था। शोद करताओं ने सैलमोनेला रोगाड़ों को कोकीज और क्रीम बिसकिट में इस्तेमाल होने वाले चार तरह के इस्टप में डाला और इसके साथ उन्हें संग्रहित करके रख दिया। शोद करताओं ने साथ ही कोकीज और क्रीम बिसकिट में भरावन के लिए पनीर और पनीर बटर का इस्तेमाल भी किया। बैग्यानकों ने पाया की प्रतेक भरावन में कितनी अवधी के लिए सैलमोनोला रोगाड़ों जीवित रहने में सक्षम है। सोच से पता चला की कुछ मावलों में ये रोगाड़ों क्रीम बिसकिट में कम से कम छे महीने तक जीवित रहे। व्यूचार्ट का कहना है कि इस प्रेडाम की उमीद नहीं थी। इस अध्यान को जर्नल और फ्रूड फूर्डेस्कन से प्रकाशित किया गया। प्लीज लाइक, सब्सक्राइब और शेयर आवर वीडियो जाए।